Welcome to Wealth Upgrade friends, मेरा नाम है Akash और मैं हूँ एक NISM certified research analyst और एक एमबीए फाइनेंस ग्रेजुएट। आज की इस वीडियो में हम करने वाले एक in depth analysis Adinath textiles का देखेंगे। एक स्टॉक प्राइस हमें इतने ऊपर क्यों जाते हुए देखने मिल रहे हैं, देखने वाले इसके फंड, फंडामेंटल्स और TECHNICAL ANALYSIS। तो बिल्कुल बने रहेगा मेरे साथ एंड ऑफ द वीडियो तक, क्योंकि आपके सारे डाउट्स होने वाले हैं क्रिस्टल क्लियर फ्रेंड्स। और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, क्योंकि इस चैनल पे आपको TECHNICAL ANALYSIS, fundamental analysis, valuation ये सब चीज़ें सीखने को मिलेगी, बस देखने को नहीं मिलेगी। चलिए स्टार्ट करेंगे, बट उसके पहले आपको दिखाना चाहूँगा मैं स्टॉक के रिटर्न्स कैसे रहे। आज अपर सर्किट में स्टॉक ने 32.80 की प्राइस पे चल रहा है। फाइव डे रिटर्न्स देखोगे 21.26, रोज ही एक अपर सर्किट मार रहा है। वन मंथ के रिटर्न्स देखोगे तो minus thirty four point two seven, six month के रिटर्न देखोगे 1019 रिटर्न्स, बहुत बड़े रिटर्न्स है। वन ईयर के रिटर्न देखोगे तो 2423 मैसिव रिटर्न्स है वन ईयर में जनरेट किए कंपनी ने। फाइव ईयर के रिटर्न्स देखोगे 909%, ये कम लगेगा क्योंकि वन ईयर के रिटर्न से 2423 है, बट एक्चुअल में फाइव ईयर्स के जो 909% है वो भी बड़े फ्रेंड्स। जो आप क्वालिटी स्टॉक्स देखोगे कंपनी दूसरे कंपनीज के 909% रिटर्न्स बहुत अच्छे हैं, बट यहाँ पे आपको छोटे दिखते हुए नजर आएंगे क्योंकि इस कंपनी ने एक साल में 2423% के रिटर्न्स दे दिए फ्रेंड्स। चलिए देख लिया हमने रिटर्न्स कैसे रहे कंपनी के, जानेंगे क्यों हमें इतने अच्छे रिटर्न्स देखने मिल रहे हैं। फाइनेंशियल स्टेटमेंट देखेंगे आगे जाके, उससे पहले देखेंगे कि कंपनी करती क्या है। देखिए कंपनी एक ही सेगमेंट में manufacturing of acrylic and worsted yarn, जो धागा है उस इंडस्ट्री में धागा को जो एक्रिलिक एंड वर्स्टेड यार्न है उसकी मैन्युफैक्चरिंग करती है कंपनी। एक ही सेगमेंट में काम करती है फिलहाल कंपनी और टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज में ऑफ कोर्स। तो बेसिक काम यही करती है कंपनी। सीधा जाएंगे हम अभी FUNDAMENTAL ANALYSIS पे। चलिए मार्केट कैप देख लेते हैं कंपनी का क्या है, 21.3% है। एक स्मॉल कैप कंपनी है, बहुत ही छोटी कंपनी है। स्टॉक भी आपको देखने मिलेगा 68.6, इंडस्ट्री पी है 7.10। ऑफ कोर्स बहुत हाई स्टॉक भी देखने मिल रहा है आपको, जो कि बिल्कुल इसके दो रीजन हो सकते हैं। या तो कंपनी की बहुत ही अच्छी क्वालिटी वाली है, इसके वजह से इसको हाई प्रीमियम डिजर्व करती है कंपनी, या फिर ये बस ओवर वैल्यूड है, इसको बस पंप किया गया है। देखेंगे फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स देखने के बाद कि क्या है रीजन। रिटर्न इक्विटी है twenty, twenty three point three percent, return capital employed है 22.6%। अच्छे रिटर्न्स दिए हैं फ्रेंड्स लास्ट ईयर कंपनी ने। चलिए आगे बढ़ेंगे और प्रोज एंड कॉन्स देख ले कि क्या है कंपनी के।
Company has reduced debt और कंपनी is almost debt free. चलिए अच्छी बात है, कॉन्स भी देख लेते हैं। Thirteen point one five time one five times है बुक वैल्यू के, जो कि दिखाता है हायर वैल्यूएशंस। और सेकंड कॉन है कि minus five point one two percent के रिटर्न्स दिए थ्री इयर्स में, जो कि बहुत ही कम है फ्रेंड्स। चलिए annual profit and loss statement देख लेते हैं कंपनी का कैसा है। देखेंगे रिसेंट परफॉर्मेंस ट्वेंटी सेवनटीन से देखेंगे हम ट्वेंटी ट्वेंटी वन तक का। ओके, देखेंगे सेल्स, इसमें हम ट्रेंड एनालिसिस करेंगे जो हम कंपेयर करते हैं इसमें लास्ट ईयर का कैसा था, तो 1.26 ऑफ कोर्स वैल्यू सीआर्स में 1.21, 0.740 और 0। सेल हुई ही नहीं है फ्रेंड्स लास्ट टू इयर्स में, ऑलमोस्ट जीरो है। बिल्कुल चिंता की बात है फ्रेंड्स। देखेंगे operating profit, operating profit minus zero point five five, loss minus one point two four loss, minus one point five two का loss, minus one point two eight का लॉस और माइनस वन पॉइंट वन जीरो का लॉस। बहुत खराब कंडीशन है फ्रेंड्स। रेवेन्यू जीरो है और एक्सपेंसेस आपको देखने मिल रहे हैं वन सी आर के। नेट प्रॉफिट देख लेते हैं कंपनी के, 0.26 माइनस 0.22 माइनस 0.46 लॉस और पॉजिटिव में आया फाइनली 0.32 का। ये क्यों आया? क्योंकि अदर इनकम की वजह से 1.69 अगेन नेट प्रॉफिट पॉजिटिव में आ गया। इसका मतलब ये नहीं कि कंपनी अच्छा परफॉर्म करना स्टार्ट कर दिया। ऑपरेटिंग प्रॉफिट नेगेटिव में है फ्रेंड्स। अभी अदर इनकम क्यों है? मैंने कहाँ पे न्यूज़ में पढ़ा था कि इनकी इनकम आ रही है कुछ रेंटल प्रॉपर्टीज से, वहाँ से इनकम आ रही है, जो कि एक अच्छी चीज़ नहीं है, क्योंकि कंपनी अगर अपना मेन बिजनेस से जीरो सेल्स कर रही है तो बहुत चिंता की बात होगी फ्रेंड्स। चलिए प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट बिल्कुल भी अच्छा नहीं है फ्रेंड्स। शेयर कैपिटल देखोगे आप तो ऑलमोस्ट सेम ही है 2017 से 6.99 का। रिजर्व देख लेते हैं कंपनी के पास कैसे है, और नेगेटिव वैल्यूज देखने मिल रहे हैं तो ऑफकोर्स लॉस देखने मिल रहे हैं ऊपर, तो रिजर्व्स भी हमें नेगेटिव ही देखने मिलेंगे। चलिए कर्जा भी देख लेते हैं कंपनी के पास कैसा है, point six zero, point six zero, point four five, point zero one. जैसे कि हमने प्रोज में भी पढ़ लिया था कि कंपनी ऑलमोस्ट डेट फ्री और कम करे कर्जा, तो यहाँ पे देखने मिला। आ, एक पॉजिटिव चीज़ अब भी देखने मिली इतने सारे नंबर्स के बाद फ्रेंड्स। कैश फ्लो स्टेटमेंट देख लेते हैं, जो बहुत लोग इसे इग्नोर कर देते हैं। कैश फ्रॉम ऑपरेटिंग एक्टिविटी देख लेते हैं, कंपनी का जो मेन बिजनेस है वहाँ से कंपनी पैसे जनरेट कर पा रही है या नहीं। Minus one point two two, minus one point one nine loss, minus one point two six loss, minus zero point nine five again loss. Compare to last year loss कम हुआ है, बट स्टिल जो मेन बिजनेस है वहाँ से कंटिन्यूसली कंपनी लॉस बना रही है।
बहुत अच्छी चीज़ नहीं है फ्रेंड्स। रेशियोज देख लेते हैं कंपनी के। डेटर डेज तो आपको देखने ही नहीं मिलेगा क्योंकि यहाँ पे तो सेल्स ही नहीं हुए थे। डेटर डेज क्या होता है, अगर आप अपने कुछ सामान बेचा है तो आपको उसके पैसे कितने दिनों में रिटर्न मिल रहे हैं, बट यहाँ पे कुछ कंपनी बेच ही नहीं पा रही तो पैसे रिटर्न कैसे आएंगे, तो इसलिए आपको यहाँ पे कुछ दिखेगा ही नहीं। अगेन बहुत हाई डेटर डेज है 190, 172 के जो 18-19 में थे। शेयर होल्डिंग पैटर्न भी देख लेते हैं, प्रमोटर्स की है 43.58 जो कि कम किए लास्ट क्वार्टर से 43.64 थी। डी आई एस की देख लेंगे 0.01। पब्लिक ने इंक्रीज किए, पब्लिक को ऐसे शेयर्स पसंद आते हैं जो बस ऊपर जाए बट फंडामेंटल्स कुछ स्ट्रांग ना हो। 56.41 किए पब्लिक ने, पब्लिक की इंक्रीज हुए compare to last quarter. Friends हमने देख लिए सारे फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स, अब बहुत ख़राब नंबर्स है फ्रेंड्स, बिल्कुल भी ये स्टॉक इन्वेस्ट करने जैसा नहीं है फॉर नाउ, क्योंकि सेल्स ही नहीं कंपनी में, अदर इनकम से आ रही है इसलिए नेट प्रॉफिट हमें पॉजिटिव देखने मिल रहा है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट नेगेटिव है, डेटर डेज को आपको देखने नहीं मिल रहे हैं, रिटर्न्स भी बहुत कम दिखाई दिए हैं, तो बिल्कुल इसमें लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट बिल्कुल नहीं बनती फ्रेंड्स फॉर नाउ। चलिए देखेंगे चार्ट पे स्टॉक कैसे दिख रहा है। चार्ट पे बस आपको अपर सर्किट्स और लोअर सर्किट्स देखने मिलेंगे और आपको पता चल गया होगा कि जो हमने पी रेशियो हाई देखा था वो क्यों है, पी रेशियो इतना है, स्टॉक है ओवर वैल्यूड, इसका मतलब इसका बस पंप किया जा रहा है ऑपरेटर्स द्वारा। वो भी दिखा देता हूँ कैसे आपको देख सकते हो। वॉल्यूम्स देख लीजिए आप, एकदम एकदम कम है, जंप वापस जंप वापस बड़ा जंप वापस से एकदम कम और वापस से जंप। इसका क्लियर मीनिंग है कि ये बस स्टॉक है ना अप मैनिपुलेट किया जा रहा है कुछ फंडामेंटल्स की वजह से इतने अच्छे रिटर्न्स देखने मिले। यहाँ पे बस जो छोटे शेयर होल्डर्स है उन्हें ट्रैप किया जा रहा है फ्रेंड्स। तो बिल्कुल अगर आप इस स्टॉक में इन्वेस्टेड हो तो एग्जिट कर लीजिए एज सुन एज पॉसिबल, और आपको इस न्यू स्टॉक में इन्वेस्टमेंट भी नहीं करनी चाहिए अगर आप सोच रहे हो तो, क्योंकि फंडामेंटल्स टू बी ऑनेस्ट बहुत ही ख़राब है। जब अच्छे कुछ मेन सेल्स करेंगे, मेन ऑपरेटिंग से कुछ प्रॉफिट आएगा तब हम सोच सकते हैं, बट फॉर नाउ कंपनी के सेल्स ही नहीं है, ऑलमोस्ट बंद होने पर है कंपनी, तो यहाँ पे इन्वेस्ट करने जैसी कोई क्वेश्चन नहीं आता इन्वेस्टमेंट का। तो फ्रेंड्स ये कम्प्लीटली मैनिपुलेटेड है स्टॉक, तो यहाँ पे इसका कुछ TECHNICAL ANALYSIS भी नहीं बनेगा क्योंकि बस अपर सर्किट लोअर सर्किट लग रहे हैं। तो फ्रेंड्स ये था एक कंप्लीट एनालिसिस Adinath TEXTILES का, मैनिपुलेटेड स्टॉक है कम्प्लीटली, दूर रहेगा इसके स-, इससे। नंबर फाइनेंशियल्स बिल्कुल ही ख़राब है, बहुत ख़राब है। फ्रेंड्स अगर आपको मेरा एनालिसिस अच्छा लगा तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, लाइक और कमेंट भी कर दीजिए जिससे मुझे और मोटिवेशन मिलती रहे ऐसे, और जो स्टॉक्स में रिटेल ट्रेडर्स फंस सकते हैं उस स्टॉक की मैं इन डेप्थ एनालिसिस कर सकूँ, तो बिल्कुल मुझे मोटिवेशन मिलेगा इन सब चीज़ों के लिए। Thank you and God bless you all.